तो दोस्तों, आज आपको बहुत स्वादिष्ट, बिल्कुल झटपट बन जाने वाली सीजनल अचार की रेसिपी लेकर आई हूँ, जिसको बनाना बहुत ही आसान है। ये है मूली, गाजर और मिर्च का अचार, जो सिर्फ एक मिनट में बनकर तैयार होता है। तो आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। बस इसके लिए आप एक पाव मूली ले लीजिए, पाव गाजर और लगभग 200 ग्राम हरी मिर्च को अच्छे से धुल कर पोंछ कर लंबा लंबा कट करके एक घंटे एकदम खिली धूप में सुखा लेंगे ना, तो आपका अचार लंबे समय तक चलेगा। तो आप देख रहे हैं ना, ये सब मैं धुल कर काट कर और सुखाने के बाद दिखा रही हूँ। तो दो बड़े चम्मच खड़ी धनिया, एक चम्मच सौंफ, मंगरेल, जीरा और अजवाइन ली हूँ, मेथी है। सारे मसाले सबसे पहले आप जब भी मसाला भुना कीजिए ना, तो सबसे पहले धनिया भून लिया कीजिए, क्योंकि धनिया को भूनने में थोड़ा समय लगता है और बाकी मसाले थोड़ा कम समय लगता है। अगर साथ में भूनेंगे ना तो मंगरेल और ये सब चीज़ें जलने लग जाती हैं, तो इस चीज़ का थोड़ा ध्यान रखा कीजिए। मसाला हमेशा लो फ्लेम पर ही भूनिए तो ज़्यादा अच्छा रहता है, उससे एक परफेक्ट तरीके से भुन पाता है। आप देख रहे हैं मसाला भुन चुका है। तो यहाँ पर चार बड़े चम्मच सरसों के तेल में धुआँ आने तक, देख रहे हैं धुआँ आना शुरू हो गया, धुआँ आने तक इसे गर्म कर लेना। उसके बाद गैस को एकदम लो कर देना है बस। उसके बाद ये जो हम मिर्ची काट कर सुखाए थे इसे डाल देना है। मिर्ची डालने के बाद इंतज़ार बिल्कुल नहीं करना है। बस आप ये देख रहे हैं एक से दो बार ये ऐसे हाथ से चलाए, तुरंत हल्दी डाल देंगे। बस तुरंत हल्दी को भी बहुत पकाने का इंतज़ार नहीं करना है, बस ऐसे ही दो तीन बार जैसे मैं चलाई हूँ ऐसे ही चलाकर आप गाजर और मूली डाल दीजिए। देखिए लंबा लंबा देखने में बहुत अच्छा लगता है और उठाकर खाने में भी तो बहुत अच्छा लगता है। तो लंबे लंबा ही काटेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। बाकी आप सर्कल शेप में भी काट सकते हैं। लो फ्लेम पर ही इस समय बिल्कुल फ्लेम को लो ही रखिएगा। बस देखिए, अगर आप जब मिर्ची डाल दिए तेल में ना, उसके बाद प्रोसेस बहुत तेज़ कीजिएगा, सिर्फ लो फ्लेम पर। तुरंत लाल मिर्च पाउडर डालिए और दरदरा पिसा हुआ मसाला डालिए। जो मसाला हम भुने थे ना उसे हम दरदरा पीसे हैं। जब भी आप अचार के लिए कोई मसाला पीसा कीजिए ना, उसे दरदरा ही रखा करेंगे ना तो स्वाद अचार का ज़्यादा अच्छा आता है। और लाल मिर्च पाउडर इसलिए डाल रहे हैं कि अचार में लाल मिर्च पाउडर मतलब लाल मिर्ची का स्वाद बहुत अच्छा आता है। तो बस सब डालकर अच्छे से मिला दीजिए। आप चाहिए तो हींग भी डाल सकते हैं, लेकिन मैं हींग नहीं डाल रही हूँ, बहुत लोग डालते हैं अचार में। नमक डालिए स्वादानुसार, नमक चटक ही रखिएगा। अचार में नमक हमेशा चटक अच्छा लगता है, तभी अचार टेस्टी बनकर तैयार होता है। देखिए इस बात का आपको ध्यान रखना है कि मतलब फ्लेम को मीडियम भी नहीं रखना है और ज़्यादा देर तक गैस पे नहीं रखना है, क्योंकि गाजर, मूली और मिर्ची का क्रंचीनेस बना रहना चाहिए, तभी अचार बहुत टेस्टी लगता है। बस ये अचार बनकर लगभग रेडी हो गया है, सब कुछ डाल दिए। देखिए आप यहाँ पर लंबा समय तक चलने के लिए इसे में मतलब सिरका डाल सकते हैं, विनेगर डाल सकते हैं, अमचूर पाउडर डाल दीजिए खट्टे के लिए या नींबू डाल दीजिए। तो अगर आप विनेगर और सिरके का इस्तेमाल करेंगे तो वो प्रिजर्वेटिव का काम करेगा और स्वाद भी बढ़ाएगा और लंबे समय तक अचार चलेगा। ये सब चीज़ें नहीं है तो आप अमचूर और नींबू भी डाल दीजिए, उससे स्वाद बहुत अच्छा आता है। आप इसे फ्रिज में नहीं रखेंगे तो भी चार से पाँच दिन बहुत आराम से चलेगा। देखिए, अब इसे आपको सुखाना नहीं पड़ेगा, बस आप डिब्बे में भर कर रख लीजिए। अगर आप फ्रिज में रखेंगे महीनों चलेगा, ज़रा सा भी नहीं ख़राब होगा। बस आप हमेशा आप अचार को कांच के जार में रखा कीजिए, इससे अचार मतलब अच्छा होता है, प्लास्टिक में नहीं रखना चाहिए। बाकी आपके पास जो उपलब्ध हो उसमें रखिए। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करें। Thank you. फिर से मिलते हैं।